Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं क्योंकि रिसेंटली याद देखिए grand slam that is French Open का भी रिसेंटली रिजल्ट आया, उस पर बहुत न्यूज़ चल रही है, इसलिए मैं ग्रैंड स्लैम का टॉपिक लेके आया हूं। इस लेक्चर को एंड तक देखना, आपको सारे ग्रैंड स्लैम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहले अगर मैं ग्रैंड स्लैम की बात करूं तो याद रखिए ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है, ठीक है। तो पूछा है ग्रैंड स्लैम किससे रिलेटेड है, तो of course it's a tennis tournament. Okay, अब इस ग्रैंड स्लैम में चार टूर्नामेंट्स होते हैं, आपको याद रखना है, चार टूर्नामेंट्स होते हैं। वो क्या क्या हैं, वो टेनिस इवेंट्स कौन कौन से हैं जो ग्रैंड स्लैम के अंदर आते हैं। पहला है ऑस्ट्रेलियन ओपन, सेकंड है फ्रेंच ओपन, थर्ड है विमिल्डन और फोर्थ है यूएस ओपन। तो पहले आपको ये पता होना चाहिए। अब मैंने लाइन से इसलिए लिखा है क्योंकि अगर मैं इनका डेट देखूं, ये इवेंट्स होते कब हैं, तो अभी 2023 का मैं एग्जांपल लेके बता रहा हूं कि इवेंट्स कब होते हैं। जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन 16 से लेके 29 जैन 2023 में हुआ। ओके, फिर फ्रेंच ओपन की बात करूं तो 28 मई से 11 जून, मतलब रिसेंटली ही अभी इसमें इसका जो विनर है वो अनाउंस हुए हैं। ओके, जो जीता है जिन्होंने फ्रेंच ओपन, तो ये अभी रिसेंटली हुआ, तो करंट का भी क्वेश्चन है। विमेल्डन थर्ड से 16 जुलाई 2023, सो अभी ये जुलाई में होने वाला है फ्यूचर में। ओके, और यूएस ओपन जो सबसे लास्ट है आप देख रहे हैं 28 अगस्त से लेके 10 सितंबर 2023। तो ये चार डेट्स आप देख रहे हैं, तो मैंने क्रोनोलॉजिकल अरेंज कर रखा है। सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फिर फ्रेंच, फिर विमेल्डन और लास्ट में कौन सा होता है साल में, यूएस ओपन। तो एक साल में आप देख रहे हैं चार इवेंट्स हो रहे हैं। ये चार ग्रैंड स्लैम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए ग्रैंड स्लैम के अंदर चार टेनिस के टूर्नामेंट्स हो रहे हैं, ठीक है। अब आगे अगर बात करूं तो ये हो कहाँ रहे हैं, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन नाम से पता चला ऑस्ट्रेलिया में हो रहे होंगे, तो बिल्कुल मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में टूर्नामेंट होता है। ओके, मैंने लिखा फ्रेंच ओपन, तो ये भी समझ में आ रहा है आपको फ्रांस में हो रहा है, तो पेरिस फ्रांस में ये इवेंट होता है। ओके, नेक्स्ट मैंने लिखा विमिल्डन, तो विमिल्डन में नाम से पता नहीं चल रहा विमिल्डन कहाँ होता है, तो विमिल्डन लंदन इंग्लैंड में होता है, याद रखना आपको, लंदन इंग्लैंड में। ओके, और लास्ट जो है that is US open, ये आपको याद रखना है न्यूयॉर्क सिटी यूएस में होता है। तो तीन तो क्लियर है, ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच और यूएस कहाँ होते होंगे आप बता सकते हो। विमिल्डन पे क्वेश्चन आता है तो आपको याद रखना लंदन इंग्लैंड में होता है। ये तो एक बेसिक फैक्ट हुए अबाउट ग्रैंड स्लैम्स। ओके, अब जो अभी आपने देखा, मैंने अभी आपको बताया दो टूर्नामेंट हो गए हैं और ये दोनों अभी होने वाले हैं, तो चलिए मैं डिस्कस कर लेता हूँ विनर्स कौन रहे हैं, इनको एक लाइट सेंस में याद कर लेते हैं और क्वेश्चन किस तरह आ सकते हैं, ठीक है। एक तो मैंने जो पीछे की स्लाइड बताई अभी कुछ देर पहले, उससे क्वेश्चन आ सकते हैं। अब नेक्स्ट वे में क्वेश्चन इस तरह आ सकते हैं। सबसे पहले मैं 2023 के जो ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट हुआ उसको डिस्कस कर रहा हूं। देखिए आप देख सकते हैं विमिल्डन और यूएस ओपन में मैंने डैश लगा रखा है क्योंकि अभी ये इवेंट 2023 में नहीं हुए हैं, ठीक है। देखिए पूछे जाने के क्वेश्चन क्या क्या है, जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 ये हुआ, पूछा गया कौन सा एडिशन था, तो आपको याद रखना 111th addition था जो अभी टूर्नामेंट हुआ। ओके, किस सरफेस में खेला जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हार्ड सरफेस में खेला जाता है। तो यार ऑस्ट्रेलियन ओपन और सबसे लास्ट जो होता है यूएस ओपन, ये दोनों ही याद रखना आपको हार्ड सरफेस में खेला जाता है, ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन हार्ड सरफेस में खेला गया। अब इसमें आपको मेंस सिंगल और वुमेन सिंगल एटलीस्ट याद होने चाहिए। देखो मिक्स डबल्स तो डबल्स भी आप याद कर सकते हो, बट मेरा मानना है एटलीस्ट आप मेंस सिंगल और वुमेन सिंगल याद रखो, ठीक है। मैं सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक करा रहा हूं तो सिर्फ वही बता रहा हूं। तो मेंस सिंगल जो था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 अंडर इलेवेंथ एडिशन, तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच जो मेरे फेवरेट प्लेयर हैं, याद रखिएगा। अब आपका भी कोई फेवरेट हो सकता है, आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं कि आपका फेवरेट टेनिस प्लेयर कौन सा है। मेरा नोवाक जोकोविच है, याद रखिएगा सर्बियन प्लेयर है, इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता हुआ है, ठीक है, सिंगल्स में, मेन सिंगल में। और वुमेन सिंगल में देखें तो आयना सबलेंका, याद रखिएगा आयना सबलेंका जो है, जो कि बिलोंग करती है बेलारूस से, ओके, इन्होंने वुमेन सिंगल जीता। ये इस बार का 2023 का इवेंट था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन जो अभी हुआ 2023 में, ये 127th एडिशन था। कौन सा एडिशन था? 127th। तो ये एडिशन भी पूछ सकते हैं, रिसेंट वाला हुआ है जो, ओके। अब ये किस कोर्ट में खेला जाता है, ये क्वेश्चन बहुत आता है। ये क्ले कोर्ट में खेला जाता है, याद रखिए। इकलौता ग्रैंड स्लैम में अगर हम देखेंगे चार टेनिस टूर्नामेंट में, तो इकलौता जो क्ले कोर्ट में खेला जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बनता है। दूसरा, इस बार इसको मेन सिंगल किसने जीता, तो अगेन मेरा फेवरेट प्लेयर आप देख रहे हैं नोवाक जोकोविच ने भी ने ही फ्रेंच ओपन भी जीता है। और आप देख सकते हैं सर्बिया से बिलोंग करते हैं, किस कंट्री से बिलोंग करते हैं ये भी इंपॉर्टेंट होता है, ही बिलोंग टू सर्बिया, ओके। और अगर वुमेन सिंगल में देखें तो वुमेन सिंगल किसने जीता है, सो एगा स्वातिक जो है, याद रखिएगा एगा स्वातिक जो कि पोलैंड की प्लेयर है, इन्होंने वुमेन सिंगल जीता है, ठीक है। एक वे में क्वेश्चन और आ सकता है कि भाई नोवाक जोकोविच आप देख रहे हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन भी जीता है, फ्रेंच ओपन भी जीता है, तो पूछ सकते हैं इन्होंने किसको हराया है, ठीक है, रनर अप कौन रहा है। तो आपके पास टाइम हो तो आप इसका रनर अप जो है मुझे दोनों के याद रखिए, ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेन सिंगल और याद रखिएगा और फ्रेंच ओपन का मेन सिंगल, ऐसी वुमेन्स का वुमेन सिंगल, दोनों के आप मुझे रनर अप अगर आपको पढ़ना है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हो। बट मेरा मानना है कंफ्यूज हो जाओगे इतने सारे नाम याद करोगे तो, ओके। एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट याद करना है तो सिर्फ विनर्स याद करो, बट अगर आपके पास टाइम है, आपको ये चीज़ याद हो गई तो आप रनर अप भी देख सकते हो इफ यू हैव टाइम. नहीं टाइम है तो कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ विनर याद करो, ओके। आगे बढ़ते विमिल्डन अभी 2023 में होगा, क्योंकि मैंने अभी कुछ देर पहले बताया कि इवेंट जुलाई में होने वाला है। तो ये जो 2023 का इवेंट होगा ये 136th एडिशन है। विनर्स अभी अनाउंस नहीं हुए हैं ऑफकोर्स, क्योंकि हुआ नहीं टूर्नामेंट। लेकिन ये किस कोर्ट में खेला जाता है ये इंपॉर्टेंट है, ग्रास के कोर्ट में खेला जाता है, ठीक है, नेचुरल ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। ये पूछा जाता है which is the only tournament in grand slam which is played in grass, तो आंसर है विम्बलडन। ये क्वेश्चन भी बहुत आता है, ये याद रखना आपको, ठीक है। अभी हुआ नहीं है तो इसलिए मैंने विनर्स नहीं लिखे हुए हैं। यूएस ओपन की बात करो तो इस बार जो यूएस ओपन होगा 2023 का, ये 143rd एडिशन होने वाला है, याद रखना आपको। और ये भी हार्ड कोर्ट में खेला जाता है। तो देखा जाए तो सरफेस के अकॉर्डिंग दो टूर्नामेंट जो ऑस्ट्रेलियन है और जो यूएस है, ये दोनों हार्ड कोर्ट में है, फ्रेंच क्ले में है और विंबलडन ग्रास में है, ठीक है। अब एडिशन में भी आप देख रहे होंगे तो सबसे ज़्यादा एडिशन आप देख रहे होंगे यूएस ओपन के हैं सर, 143 एडिशन हो गए हैं, तो सबसे ओल्डेस्ट यूएस ओपन होगा ऐसा आप सोच रहे हैं? नहीं, सबसे ओल्डेस्ट टूर्नामेंट जो है वो विंबलडन है, ठीक है। वो भी मैं आपको बताऊंगा क्यों, क्योंकि सबसे पहली बार जो खेला गया होगा वही ओल्डेस्ट होगा। जरूरी नहीं कि हर साल हो रहे हो ये टूर्नामेंट, बीच बीच में अगर आप देखोगे इतने सालों की मैं पहले की बात करूँ, कभी कभी नहीं भी हुए हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ओल्डेस्ट की अभी मैं डिस्कशन करता हूँ कि ओल्डेस्ट कौन सा टूर्नामेंट है, बट एडिशन के अकॉर्डिंग आपको एडिशन पहली बात तो याद रखना है क्योंकि सारे एडिशन 2023 में होने वाले हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैं सिर्फ एग्जाम रिलेटेड सारे टॉपिक एक सिंगल लेक्चर में कवर कर रहा हूं, इसलिए एंड तक जरूर देखना जरूरी है क्वेश्चन को। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आगे ये बढ़ना है जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। वैसे सबसे पहले मैंने बताया सबसे प्रेस्टीजियस और ओल्डेस्ट टूर्नामेंट कौन सा है, विंबलडन है। कुछ लोग डाउट में आ रहे होंगे, अरे सर आपने 143 एडिशन किसका बता दिया, यूएस का, तो यूएस होना चाहिए, ऐसा नहीं है। याद रखिए अगर आप देखेंगे तो विंबलडन 1877 में फॉर्म हुआ था, मतलब सबसे पहली बार 1877 में हुआ है, तो ओल्डेस्ट हो गया। उसके बाद आप देखेंगे यूएस ओपन 1881 में है, उसके बाद आप देखेंगे फ्रेंच ओपन 1891 में है, और सबसे लेटेस्ट आप देखेंगे australian open 1905 में है, ठीक है। तो सारी टूर्नामेंट्स की मैंने आपको यहाँ पर डेट्स लिख दी हैं। तो ओल्डेस्ट टूर्नामेंट पूछा जाए तो आंसर लगा देना विंबलडन, रिमेंबर, कुछ और मत लगा देना, ऐसे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, इसलिए मैं सारे टॉपिक जो है ना कवर कर रहा हूं एक सिंगल लेक्चर में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये भी पूछा सकता है कि याद रखिएगा रोलैंड गरोस, ठीक है, ये किस ओपन का नाम है, मतलब इतना जो ओपन होते हैं, तो यार ये फ्रेंच ओपन को हम दूसरे नाम से आपको याद रखना है रोलैंड गैरोस के नाम से भी जानते हैं। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है किसके रिगार्डिंग ग्रैंड स्लैम। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो मैंने विनर्स तो इस बार के बता दिए, बट अगर आपसे पूछ लिया गया कि सबसे ज्यादा बार बताओ ये जो ग्रैंड स्लैम है सबसे ज्यादा बार किसने जीता है ग्रैंड स्लैम, तो मेरा ही फेवरेट प्लेयर है जिससे सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम जीते हैं और उसका नाम है नोवाक जोकोविच, जो कि कहां से बिलोंग करता है, सर्बियन प्लेयर है। कितने बार ग्रैंड स्लैम जीत चुका है, अभी जो रिसेंट जीता ना इसने, that is French Open 2023 का, तो अब इसके टाइटल हो गए 23। ओके, और रफाल नडाल जो है उसके 22 हैं और जो रॉजर फेडरर है उनके 20 हैं। ओके, तो अब हो सकता है आप लोग में से कोई रॉजर फेडरर का फैन हो, कोई हो सकता है रफाल नडाल का फैन हो, या कोई और किसी का भी फैन हो। कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताओ आपके, आप किसके फैन हो इनमें। मैं तो इसका फैन हूं और मैंने आपको बता भी दिया सर्बिया से बिलोंग करता है। कमेंट बॉक्स में मुझे, मुझे बताओ रफाल नडाल जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं और रॉजर फेडरर किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, और अपने फेवरेट प्लेयर का नाम भी मेंशन करो मुझे, ठीक है। तो ये तो हो गया कि मेंस सिंगल में, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, मेंस सिंगल में सबसे ज्यादा बार टाइटल जीतने वाला प्लेयर कौन है, ये क्वेश्चन आएगा क्योंकि रिसेंटली ये बने हैं नोवाक जोकोविच। ओके, आगे अगर बढ़े तो आप कहेंगे सर मेन सिंगल है तो वुमेन सिंगल में भी सबसे ज्यादा बार किसने जीता है। अब लोग कहेंगे सर हमने सरीना विलियम्स का नाम सुना है वही आंसर होगा। नहीं, सरीना विलियम्स आंसर नहीं है, उन्होंने 23 बार जीता है, जबकि मार्गरेट कोर्ट ने 24 टाइम जीता है। कोर्ट देखिए नाम ही कोर्ट है इनका, कोर्ट में खेल रही है तो कोर्ट नाम है, तो सबसे ज़्यादा बार जीता है। ऑस्ट्रेलियन प्लेयर है ये, याद रखिएगा, 24 टाइम्स इन्होंने टूर्नामेंट को जीता है ग्रैंड स्लैम्स। ओके, तो सबसे ज़्यादा बार आपको याद रखना है सरीना विलियम्स आंसर नहीं मार्क करना है। ओके, तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं सारे फैक्ट्स बता रहा हूँ ना एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आप कहेंगे सर क्या किसी इंडियन ने नहीं जीता क्या विम्बलडन कभी या तो कोई भी ग्रैंड स्लैम? तो अभी तक देखो कोई सिंगल, जो सिंगल्स होते हैं ना जो एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट होते हैं, वो तो चलो नहीं जीता है किसी भी इंडियन ने, बट मिक्स डबल्स जो है याद रखिएगा पहला इंडियन जिसने ग्रैंड स्लैम जीता है किसी भी इवेंट में, ऑफकोर्स कोई ग्रैंड स्लैम में मिक्स्ड भी होता है, ठीक है, तो मिक्स इवेंट भी होता है, एक मेल एक फीमेल होती है साथ में। तो देखा जाए तो महेश भूपति जो है, जो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, ये पहले इंडियन बने जिन्होंने ग्रैंड स्लैम को जीता, फर्स्ट इंडियन। आप कहेंगे कब जीता, वो भी मैं आपको बताता हूं। 1997 में फ्रेंच ओपन हुआ था, याद रखिएगा, तो मिक्स डबल इन्होंने जीता। महेश भूपति एक पार्टनर थे, दूसरी पार्टनर जापान की रिका हिराकी थी, उनके साथ मिलकर उन्होंने फ्रेंच ओपन का मिक्स डबल जीता था। तो पहले इंडियन बने जिन्होंने ग्रैंड स्लैम जीता। ये क्वेश्चन भी पूछा सकता है, पहले इंडियन जिन्होंने ग्रैंड स्लैम जीता Mahesh Bhupathi. This is the very important question, ये एग्जाम में आएगा, आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, इसलिए मैंने क्लियर कर दिया है। देखिए जो इस बार इवेंट हुआ वो तो मैं बता ही रहा हूं, बट और क्वेश्चन क्या आ सकते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। और ये जो अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन मेरे ग्रैंड स्लैम का है कि भाई सबसे ज्यादा पैसा किसमें मिलता है, सबसे ज्यादा मनी किसमें मिलता है, किस ग्रैंड स्लैम में सबसे ज्यादा प्राइस मिलता है, तो उसका नाम है यूएस ओपन। याद रखिएगा US Open has the highest amount of prize money out of all the grand slams. तो याद रखिए यूएस ओपन में सबसे ज्यादा है, विम्बलडन मत लगा देना, यूएस ओपन में सबसे ज्यादा पैसा मिलता है। ओके, तो ये थे ग्रैंड स्लैम 2023। मैंने सारे फैक्ट्स आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से और 2023 की सारी अपडेट आपको दे दी है। अभी तक दो ग्रैंड स्लैम्स हो गए हैं, let's wait for two more grand slams और फिर आपका ये टॉपिक और ज्यादा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी देखते हैं, वो तो जुलाई में होगा, फिर आगे बहुत आगे का इवेंट होगा, बट फ्रेंच ओपन अभी रिसेंटली हुआ है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इसलिए आपको बना देना है। ओके, तो ये था स्पोर्ट्स का टॉपिक जो कि बहुत सिंपल वे में मैंने बहुत जल्दी से आपको बता दिया है। क्वेश्चन ग्रैंड स्लैम से आता है, इसलिए मैंने बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में ग्रैंड स्लैम बता दिया है। इस वे में डायग्रामेटिकल फ्रेम में आपको ये टॉपिक मैंने बताया। अगर आपको टॉपिक पसंद आया है, आपको डोनेशन देना चाहते हैं चैनल में, तो आप हमारा फोन पे, गूगल पे, पेटीएम में डोनेट कर सकते हैं। ये वॉलंटरली डोनेशन अगर आप चाहें, if you want to contribute channel की ग्रोथ के लिए, तो आप कर सकते हैं। ओके, अब मैं अपने नोट्स की बात कर लूँ। अगर आपने स्पोर्ट्स पढ़ लिया, अब बाकी सब्जेक्ट कैसे पढ़ोगे यार? पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस मैंने बना रखी है। एप्लीकेशन डाउनलोड करो, देवाशीष क्लासेस, सारी क्लासेस मिल जाएंगी। क्योंकि सर क्लासेस नहीं करना हमें, तो आप नोट्स बता दो, तो नोट्स ले लो, मेरे Handwritten Notes अवेलेबल हैं। ये नोट्स आप अगर आपको ऑर्डर करना है तो नीचे मेरे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, मेरा एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, दोनों जगह आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सएप भी कर सकते हो, एप्लीकेशन में जा सकते हो। मेरे Handwritten Notes हर सब्जेक्ट के अवेलेबल हैं, याद रखिएगा। सारी चीज़ें अपडेट होती रहती है, एनवायरनमेंट, पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, आप जो भी सब्जेक्ट चाहो उन सब्जेक्ट्स के नोट्स ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। तो एक बार एप्लीकेशन को जरूर विजिट करो, वहां पर आपको मेरे सारे लेक्चर्स अवेलेबल हो जाएंगे। ओके, अब अगर स्पेसिफिकली कोर्स की प्रिपरेशन करो, देखो यार यूपीएससी भी आजकल स्पोर्ट्स के क्वेश्चन बहुत पूछ रहा है, इसलिए स्पोर्ट्स का टॉपिक कवर करना जरूरी है। ओके, और मैंने स्पेसिफिकली इसलिए कवर किया क्योंकि ग्रैंड स्लैम में क्वेश्चन कुछ अटपटे से आ रहे हैं, कभी-कभी एडिशन भी पूछ रहा है, इसलिए मैंने उसको कवर कर दिया है। ओके, अब देखा जाए तो यूपीएससी का कोर्स ऑफकोर्स इंपॉर्टेंट है, प्री प्लस मेंस का, मेंस की क्लासेस नहीं मिलती कहीं भी, सब लोग लाइव लेक्चर ले रहे हैं, धीरे धीरे करा रहे हैं, पूरा कंप्लीट कोर्स है यार। एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करो, पूरा ए टू जेड कंप्लीट है, बस अपडेशन होता रहता है, जो नई चीज़ें आती हैं पूरी तरीके से सब चीज़ें हैं। Answer writing series, NCERT classes, pre glimpse classes, mains classes, test series, super hand written note, सब कुछ अवेलेबल है। एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करके देखो। ओके, वीडियो यहाँ कंप्लीट होता है। बहुत शॉर्ट लेक्चर था बट इंपॉर्टेंट लेक्चर था। एक क्वेश्चन आ रहा है कमिंग एग्जाम में, तो इसलिए इस टॉपिक को करके रखना। क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा तो जरूर कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करके जरूर बताना कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और सीधी बात नो बकवास, मतलब टाइम पास जो लेक्चर्स नहीं करते हैं, अगर ऐसे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करो, दूसरों को भी बताओ कि ऐसे लेक्चर्स ही बनाएं। उनके लिए क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा अदर ग्रुप्स में, हर ग्रुप्स में इस वीडियो को डाल दो जहां पर यह पता चले कम टाइम पे कैसे स्टडीज की जा सकती है। Okay, so thank you students, have a nice day.